Hi guys my name is Nidhi Bhattnagar and I welcome you all in my channel online classes by Nidhi Bhattnagar So, what are we going to do today? Today we are going to start Maths' new book that is Grow with Numbers The book is 22 chapters So, 22 chapters I will try to complete it in my channel And today we are going to start Numbers and Numeration That is chapter number 1 You will start the Numeral for the given number names So, here is what you want to write in Numers What do you want to write in Numers? What do you want to write in Numers? You want to write in Place Value Chart You will request a class vote One, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh You will start the first question वो क्या करें है 22,100 एंफिटीन इसको लिखने के लिए हमें क्या करना जाए है आपर वन्स जस्ट अ मिनिट यहां लिखो वन्स टेंस तो यह दोनों थाउजन के प्लेस में यह नहीं कि 22 इस तरह लिखा जाएगा वन हंड्रेट तो वन हंड्रेट का लिखा जाएगा वन के नीचे 15 15 कैसा आएगा वन और 5 15 15 में क्या होता 10 10 होते हैं और 5 वन होते हैं है न यह बन गया हमारा 22,115 हमेशा यह जो अगर आप उपर लिख लोगे नहीं से को 60,000 60,000 का मतलब यहां हो गया 60,000 के प्लेस है न 1000 और 10,000 60,000 400 तो 4 आया हमारा 100 के नीचे और 23 तो 23 आएगा हमारा इस तरीके से क्लियर है 60,000 423 नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं 41,325 आप चलो फिर सबनाते प्लेस में चार्ट 1,10,100,000 10,000 ठीक है 41,000 तो 41,000 क्लियर है 300 तो 100 के प्लेस पर क्या जाएगा हमारा 3 जाएगा 25 तो 25 कैसे आजएगा हमारा यहां पर आ जाएगा क्लियर है 1,10 जिसमें 25 में 20 तो 10 है और 5 वंस है क्लियर है यहां पर नेक्स्ट कॉश्चन पर आ जो अब यहां पर आ रहा है 1,34,009 अब हमें यहां क्या से बनाना होगा फिर से बनाओ फिर से बनाना पड़ेगा इसे 1,10,100,000 यहां तक चीए क्योंकि 1,100,000 है तो लेक के प्लेस तक बनाओंगे हम 1,100,000 तो 1 लिखो लेक के नीचे के बनाओंगे फिर से बत किया है 34,000 तो थाउजन की प्लेस पर क्या जाएगा 34,009 लास्ट में लिखना है ठीक है न नाइन आप 100 की प्लेस पर कुछ निये तो जीरो लगा तो एफिरो लगा तो जिस प्लेस हमें कुछ नहीं मिला होता वहां क्या लगाते हैं जीरो लगा ज कुछ नहीं आएगा मैं इस बुक की प्लेलिस्ट बना दूंगे आपको लाइन से न सारी की सारी वीडियो मिल जाए करेंगी जब भी आपको ज़र रहत है नेक्स्ट देखिए फिफ्टीन ताउजंड और सिक्स्टी फॉर कैसे करेंगे से वांस टेंस हंड्रेड थाउजंड अन्सेज टेंथाओजन ठीक है इस तरीके का बनाएए फिर लिखियो इसमें फिफ्टीन ताउजंड फिफ्टीन पे पिलेस पे जाएंगे फिफ्टीन इस तरीके से एंद शिक्स्टी फोर तो देस तरीके से जाएगा ठीक है 64 लेकिन हंड्रेड के बिस पे कुछ नहीं है हमारा आएगा 0 ठीक है 100 के प्रेस पर कुछ नहीं है तो हमारा क्या आएगा 0 नेक्स देखो नेक्स वो कह रहा है त्री लैक्स 77,844 अब यहां में लैक्स के प्लेस तक जाना है तो हमें क्या उना नहीं है 1, 10, 100, 1000, 10,000 और लैक्स ठीक है 3 लैक्स मतलब लैक के नीचे 3 आ गया 77,000 तो थाउजंस के प्लेस पर 77 आ गया 800 तो 100 के प्लेस पर 8 आ गया और 44 तो 44 आ गया हमारा इस तरीके से clear है 3 आ गया लैक्स के प्लेस के नीचे 77,000 तो थाउजंस के प्लेस पर 800 आ गया 100 के प्लेस पर 44 आ गया हमारा normal 10s और 1s पर 44 में क्या होता है 4 10s होते हैं 4 1s होते हैं ठीक है नेक्स्ट देखो 19,000 चलो 1s बना लेते हैं पर 10s 100,000 और 10,000 ठीक है क्या कह रहा है 19,000 तो 1 & 9 19 आ गया थाउजंस के प्लेस पर 500 तो 100 के प्लेस पर 5 आ गया 39 तो 39 आ गया इस तरीके से clear है 10s में 3 आएगा और 3 10s & 9 1s clear है यहां तक अब आज हो नेक्स्ट रहे नाइन लेक्स & 9 अब लेक्स के प्लेस तक बनाना है मैं 1s 10s 100,000 10,000 & 9 लेक्स 9 लेक्स में आपने 9 लिखा लेक के नीचे उसके बाद डारेक्ट आपको सिर्फ 9 दिया तो आप 9 दिखोगे 1s के नीचे बाकी प्लेस में हमें कुछ नहीं मिला तो हम क्या लिखेंगे आपर 0000 1s 10s 100,000 10,000 लेक्स 9 लेक्स 9 लेक्स ठीक है अकिला 9 ने तो वह 1s पे जाएगा बाकी कुछ नहीं दे रखा तो आप 0 लगा दीजेगा चलिए जी नेक्स्ट कुशन पर आ चलिए और हमें क्या करना है इनको इनका वर्ड में लिखना एक तरीके से ठीक है इंदिन नम्मर नेमस में लिखना इनको तो इसको लिखने के लिए न आप हमेशा यह जो है ना जस्ता मिनिट में इसको पहले वाइड कर के दिखात हूँ को यह तिक ऑप अच्छे से समझ भ है थाउजंड तो 56,712 बस इसी की स्पेलिंग आपको लिखनी होगी ठीक है 56,000 क्योंकि थाउजंड के प्लेस पर है 712 नेक्स्ट देखो नेक्स्ट देखते हैं अब इसको भी बड़ा करते हैं नेक्स्ट में आ रहा है हमारा वर्न टैंज हंडरेट थाउजंड टैन थाउजंड और यह गया मारा लैक ठीक है तो 7,010,321 यह रोड़ है सेविन लैग तेन थाउजंड फ्री हंड्रेड एंट्वेंटीवन क्लियर है नेक्स कोशन देखते हैं अब देखो अब मैं और चाउड़ा कर देती हूं जो सोधाट आपको च्छी से और ज्यादा समझ मेंगा अब देखें ये कोशन में वन्स टेंस हंड्रेड थाउजंड थ थाउजंड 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 लग तो एट लाक 65 के हैं मारे थाउजन फोर हंड्रेड एंट एंट एन आई होप यह भी एट लाक 65 के थाउजन के प्लेसेस पे आरे हैं यानि क्या पुने उपर इस तरीके से इनकी प्लेसेस लिख ले लिए तो आपको अच्छे से लिख पाओगे फिर नेक्स्ट वोश्चन देखो वंस वंस t ताहुजंट फाइव अंड्रेट और और यहां तक लियर है यहां तक देखिए नेक्स्ट देखिए अब वह मैं चाटनी मिना दीज बार अब आप बनाना 70,105 70,105 नेक्स्ट देखो 35,000 4 चीक है 35,000 के बार डारेक्ट हमारा क्या है 4 है 35,000 and 4 अब आजो next question की तरफ अब यह कह रहा है हमसे write the international number name of the given numbers in your notebook अब सबसे बहले हमें हैं यहां पर पढ़ने वाली बात होगी international number names थीक है तो वो कैसे होते हैं once, tens, hundred, once, tens, hundred, उसके बात क्या आएगा thousand, ten thousand, फिर hundred thousand, फिर million, फिर ten million, ठीक है इस तरीके से चलेगा आपका clear है once, tens, hundred thousand, ten thousand, hundred thousand, फिर million, फिर ten million, फिर billion चला जाएगा अभी आपका इतना नहीं है ठीक है अभी आप इतना ही समझो आप आजो एक एक करके देखते हैं अब इसका कैसे रहेगा इसका क्या रहेगा once, tens, hundred, thousand, and ten thousand अभी तो simply हमारे इंदोस्तानी वाला ही चलेगा कोई दिकत नहीं है आपर भी तो 12,157 वही रहेगा 12,157 clear है इसमें ध्यान रखना है इसमें तीन-तीन के पेर बनते हैं पीछे से ठीक है पहले तीन का पेर फिर एक कॉमा ठीक है फिर तीन का पेर अगर यहां होता मानलो यहां पर 556 और होता तो यहां पीछे से 123 काउंट करके फिर कॉमा लगाते हैं है हमारे हिंदुस्तानी सिस्टम में क्या होता है पिछली कोईशन ने देखो आप पहले तो तीन का पेर बनता है फिर उसके बाद दो-दो के पेर बनते है थाउजन तेन थाउजन फिर लैक तेन लैक इस तरीके से ठीक है दो नंबर द 10,000 100,000 थाउजन 10,000 100,000 तो 854,000 यह तो थाउजन यह 850 क्या है हमारे यह तो थाउजन यह 435 हो गया अंसर 880 54 क्या है यह थाउजन है 435 तो next देखते है हम कि देखे अब आ रहा है हमारा 21 तो थाउजंड है देखो यहां तो कोई दिक्कत नहीं है 700 के प्लेस पर उसके बाद तो कुछ भी नहीं है नेक्स्ट कोशिन के तरह आ जों नेक्स्ट में आ रहा है हमारा 1-10-100-1000 और 100,000 या रखने हैं चीज ठीक है इसमें क्या आया हमारी 1,000 कितनी हो गए 990 990 है नहीं यह नमबर 990 धिक्राए 990 कितनी किस पॉजिशन पर हो गए हमारी थाउजंड तो 990 तो 1000 थाउजंड नहीं लिखना है थाउजंड ठीक है 990,000 है 458 फिर इसको आप नॉर्मल लिखेंगे नेक्स्ट कुशन देखो इसके बाद आ जो हमारा यह आ गया 57 तो थाउजंड है है ना 57 तो मारे 1000 के प्लेस पे 805 वन सेंड ठीक है थाउजंड तो 57 ताउजंड एटन फाइट नेक्स्ट देखिए 29582 तो सिंपल है 29582 नेक्स्ट देखिए 40,300 एंड 16 ठीक है एंड 16 क्लियर है हंड्रेट के बाद हम क्या लगा रहे हैं एंड 40,300 एंड 16 नेक्स्ट देखो अब आजो कोशन नंबर डीपर राइट दन नंबर इन शॉर्ट फॉर्म अब आपको इन्हें शॉर्ट फॉर्म में लिखना है शॉर्ट फॉर्म में लिखने का सबसे अच्छा तरीका यह हो थे पर पर दो फॉर्म नंबर 10,000 तब किया मारा 10,000 ठीक है तो यह लिखो 10,000 7 और 10,000 प्लस 7,000 कितने हो गए थाउजंस कितने हो गए हमारी है 17 बढ़ 10,000 और 7,000 मिला के कितने हो ए 17,000 17,000 800 800 के नीचे आएगा 9 10 और 4 1 9 10 के नीचे आएगा 4 1 के नीचे आएगा clear है, चलो next देखो once, tens, hundred, thousand, ten thousand forty thousand और five thousand कितने मिलके हो गई है forty five thousand ठीक है, यहां तक कोई दिकत नहीं है two hundred, यहां पर आ जाएगा three tens, three के नीचे आएगा, tens के नीचे और two ones, ones के नीचे आएगा समझ में आ रहा है बिल्कुल, आप आजो next next question में देखो once, tens, hundred, thousand, ten thousand and lakh ठीक है, अब यहां क्या है, nine lakh तो nine lakh के नीचे रिखो sixty seven thousand, देखे न, sixty thousand plus seven thousand sixty seven हो गए हमारे thousands nine है हमारे hundred, two tens और eight ones क्यां तक clear है, चलिए next देखे once, tens, hundred, thousand, ten thousand क्योंकि next question हमारा thousand तक है thirty तो है thousand, तो thirty लिको thousands के place पर, ठीक है, thirty thousand हो गई है अब six है हमारा hundred, zero tens है, zero once है तो भई zero tens और zero once यह बन गया हमारा answer next question देखे है, ones, tens, hundred, thousand, ten thousand और legs, ठीक है, यहां पर आना ची हमारा two legs के नीचे two आ जाएगा twenty thousand और one thousand कितने हो गए, twenty one thousand ठीक है zero hundred है, seven tens है और two हमारे ones है तो उसके नीचे यह आ जाएगा, I hope समझा रहा है, two legs के नीचे आ गया twenty thousand, one thousand, twenty one thousand हो गए, ठीक है तो twenty thousand और one thousand, चल यह next देखे है ones, tens, hundred, thousand और ten thousand, ठीक है अब eighty thousand और nine thousand, eighty nine thousand तो 89 लिको इन दोनों के place के नीचे है आप आजो one hundred, तो one hundred यहां जाएगा, two tens यहां जाएगा, seven ones यहां जाएगा, clear है next देखे है question, next में बुल रहा है seven lakhs, seventy thousand, चलो करते है ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, लैक, तो लैक की नीचे आएगा, seven, seven lakhs, seventy thousand, six thousand बतलब 76 thousand, ठीक है, eight hundred, six tens और zero ones, next question ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, ठीक है, यहां पर तो ten thousand तक है ना, आप देखो, forty thousand और six thousand कितने हो गए, forty six thousand, six hundred, two, tens, three, ones, clear है, I hope यहां तक वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी, अब आगे का पार्ट हम करते हैं, देखो, D part तक हमने कर लिया, आगे का पार्ट हम करेंगे, next part में, ठीक है, मैं तो काफी parts में ही आती रहेगी, इसी तरीके से, तो वीडियो अच्छा लगे, तो लाइक करना, शेयर करना, और जितना जादा हो सकता है आप शेयर करना, क्योंकि अब आपको यह पूरी किता में यहां पढ़ाने वाली हो, फिर मिलते हैं, next video में, tell them, love you all, bye bye, और किसी को भी personal class लेनी है, यानि कि tuition classes लेनी है, घर पर मेरे, तो आप मुझे contact कर सकते हैं, I live in Gorsity, Gritter, Noda, West, Gorsity 1 में में राती हूं, नमबर है मेरा 8588821529, गद्बाइ,